मुझा पूपिशन्टर दयाद किया गया है कि यहां के लिए है पेर जागता हैं जिन्गाजव्र सब्सक्राइब आई.. और बाकि support staff है और यहाँ पर अगर emergency में किसी का saturation drop होता है तो oxygen की भी विवस्ता है और around the clock monitoring होता है जिसमें patient का screening होता है उनका saturation check किया जाता है उनका pulse check किया जाता है कोई BP का patient रहेगा तो उनका BP monitor होता है कोई डाइबेटिस कर दाएगा तो उनका ग्लोकोमेटर से शुगर मॉनिटर होता है और उस सबसे उनको ट्रेटमेंट दिया जाता है कि कंगते हैं जैसे खाने के लिए नाश्टा खाना गरम पानी और उनको स्टीमर से गहें हैं उनको गार्दवस करने के लिए जो एक पॉजिटिव पेशेंट को जो भी एक प्रोटोकॉल हमें फॉलो करना फोजिया वह सब के बाद अगर आप मुझे पूछोगे कि कौन सा लोड कम हुआ है अभी जो टाइम चल रहा है जहां पर बहुत ज्यादा केसेस निकल रहे हैं जो पॉजिटिव पेशेंट्स हैं जिनको कोई सिंटम्स नहीं है बट वो लोग एज़ का काम करेंगे जो घर के लोगों को ज़्यादा इंफेक्ट करेंगे तो ऐसे लोगों को आइसोलेट करना ज़्यादा जरूरी है तो यह सेंटर ओपन करने का यही एक उदेश था कि ज्यादा से ज्यादा जो भी लोग जिनको तकलीफ नहीं है बट उनके लिए रहने के लिए जगा नहीं है उनके पास तो ऐसे लोगों को हम आइसोलेट कर रहे हैं यह सेंटर में और इस वज़े से जो हॉस्पिटल्स में बड़े हॉस्पिटल्स में या फिर बड़े जम्बो सेंटर्स में जो पेशेंट जिने कोई तकलीफ नहीं है बट वहां के बेड उनको अकुपाय हो जाते है उनसे तो उनका भी लोड थोड़ा कम हो गया है यह सेंटर ओपन होने के वज़े से और यहां के लोगों को जब अच्छे लोग है अच्छे लोग है इसके लिए अंदर के लिए तो बहुत अच्छा देक अच्छे इशब अच्छे को जब है कि लिए याभे